अब कुछ नई बात करते हैं, लिखिए Hooke's law, Hooke's law, Hooke, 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 H double O K, Hooke was the scientist. अब दिक्कत इंडियन साइंटिस्ट ने बहुत सारा ऐसा किया होता तो अर्नोज लॉ, एपीज लॉ आता, तो हम लोग को हुक न्यूटन से ही काम चलाना पड़ रहा है। Hooks law, देखिए हुक साहब ने कहा कि जब किसी बॉडी, जब देखिए दो तरीके समझिएगा, किसी बॉडी की लेंथ बढ़ाते, लेंथ की हम बात जनरल बता रहे हैं, वॉल्यूम भी हो सकता है, बॉडी की लेंथ चेंज करते हैं इलास्टिक बॉडी की, तो उसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स ज्यादा लगता है, और लेंथ बढ़ाओ और लगेगा, और बढ़ाओ और लगेगा, तो आप जितना स्ट्रेस बढ़ाओगे, जितना फोर्स अप्लाई करोगे, यानी जितना स्ट्रेन क्रिएट करोगे, उतना स्ट्रेस उसमें लगेगा। लेकिन कब तक? जब तक उसके अंदर, हाँ, तो हम डेफिनेशन में लिखवा देंगे अंडर इलास्टिक लिमिट, तो लिखिएगा under elastic limit, under elastic limit, limit stress is proportionate to strain. Stress जो होता है वो स्ट्रेन के प्रोपोर्शनेट होता है, प्रोपोर्शनल होता है। और जब हम स्ट्रेस इज इक्वल टू लिखते हैं तो देखिए कांस्टेंट अलग-अलग बुक अलग-अलग लिखती है। आपके एनसीईआरटी ने शायद यहाँ पर, अ, एल के लिखा है, शायद हमको याद नहीं है क्या लिखा हुआ है, हम फिलहाल यहाँ ई लिख रहे हैं, ई इंटू स्ट्रेन। तो ई इज इक्वल टू आएगा स्ट्रेस अपान स्ट्रेन। तो यूनिट तो केवल स्ट्रेस की होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो हम ये कह सकते हैं कि स्ट्रेस की यूनिट और ई, ई क्या होता है हम बात करते हैं, उसकी यूनिट सेम होती है। तो लिखिएगा, लिखिए where E is called modulus of elasticity, E is called modulus of, modulus of elasticity, elasticity or coefficient of elasticity, or coefficient of elasticity of the material, इस पर बहुत जोर लगाइएगा, of the material of the body, material of the body.
इस पर ध्यान दीजिएगा, ये इलास्टिसिटी उसके मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। हमने अभी बताया है कि लोहा है तो लोहे की प्रॉपर्टी होती है, और लोहा किसी भी चीज़ का हो सकता है, उसमें मतलब लोहा तो लोहे का ही होगा, मतलब बॉक्स बना दीजिए, उसका वायर बना दीजिए, उसकी एक प्रॉपर्टी होती है। अब जब स्ट्रेस तीन तरीके का होता है, आप लेंथ चेंज कर रहे हो तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, तो रेशियो बदलता रहेगा उनका। जब स्ट्रेस के नाम बदलेंगे तो ई, ई का नाम भी बदलेगा। तो लिखिए types of elasticity, types of modulus of elasticity, types of modulus of elasticity. देखिए इसके तीन टाइप होते हैं। नंबर वन, नंबर वन में जो आपकी स्ट्रेस थी वो लॉन्गिट्यूडनल थी, तो अगर लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन हो तो इसको कहा जाएगा Young's modulus, Young's modulus of elasticity. इसको हम वाई से डिनोट करेंगे। दूसरे में हम <clears throat> देखो जो टेंसाइल कर रहे थे, कंप्रेशन कर रहे थे, दोनों केसेस में लेंथ ही चेंज कर रहे थे, तो वहां पर नाम एक ही रहेगा, लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। अच्छा, दूसरे में वॉल्यूम चेंज कर रहे थे तो वहां पर बल्क मॉडुलस कहलाता है, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। इसको हम जनरली बी से इंडिकेट करेंगे, कहीं कहीं पर के से लिखा गया है, तो लेकिन फिलहाल आप बी से लिखिएगा। तीसरी आपकी शेयरिंग स्ट्रेस थी, इसको कहते हैं मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी और shearing modulus, modulus of shearing, modulus of shearing. इसको हम ईटा से लिखते हैं, ईटा है ये, ईटा, ईटा नहीं ईटा, जैसे ईटा नहीं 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 ईटा है भाई ये, ये जैसे एन बनता है ऐसे ये, तो एन की ऐसे नाक चुआ दो जैसे तुम्हारी आज थोड़ा सा दिक्कत कर रही है, जैसे तुम्हारे जुकाम हो गया वैसे एन के जुकाम करा दिया ऐसे, तो ऐसे हो जाएगा। तो ये तीन प्रकार के आपके ये है। अब इसमें नंबर वन लिखिए आप, Young's modulus of elasticity.
Young's modulus of elasticity. ये देखो नई नई वर्ड हैं, समझ में हमको लगता आ रहा होगा पूरा कॉन्सेप्ट। हाँ, चिंता मत करिए, समझ में सब कुछ आएगा। शर्त यह है कि मेरे पढ़ाने के बाद भी आप घर में अपने आप को टाइम दें, तब समझ में आएगा। देखो अभी हम इलास्टिसिटी क्या बता रहे थे, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, और ये सब कार्यक्रम होना चाहिए अंडर इलास्टिक लिमिट। तो यहां स्ट्रेस बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल और स्ट्रेन बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल। तो लिखिए under elastic limit, under elastic limit the ratio of, the ratio of longitudinal stress, longitudinal stress to the longitudinal strain is called Young's modulus of elasticity, is called Young's modulus of elasticity, Young's modulus of elasticity ये है Y is equal to longitudinal stress upon longitudinal strain, ये इसका फार्मूला हो गया। अब जरा समझिएगा, यानी हमको यहां पर फोर्स लगा करके बॉडी की क्या बढ़ानी है, लेंथ चेंज करनी है और बॉडी को उसे अपोज करना है, ठीक है। अब हमने कहा ये एक वायर है, ये एक वायर है, छोटा मोटा सा वायर हल्का सा बना दो, और ये यहां कहीं बंधा हुआ है, ठीक है। इसकी इनिशियल लेंथ है कैपिटल एल, मैंने मान लिया। अब आप इसको बढ़ा रहे हैं, मतलब आप इसके लेंथ के अलोंग फोर्स लगाएंगे, तो फोर्स हम एफ भी मान सकते हैं कि फोर्स लगाने के लिए हमको एक वेट लटकाना पड़ता है, तो हमने इसमें एम जी फोर्स लगा दिया, ठीक है। अब इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कुछ होगा, तो हमने एम जी फोर्स लगा दिया और हमने मान लिया इसकी थोड़ी लेंथ ऐसे बढ़ गई, ये हमने कहा ये लेंथ बढ़ी है डेल्टा एल, ये बढ़ी, ठीक है, और ये फोर्स हमने लगाया है एम जी। अभी हमें मान के चल रहे हैं कि इस वायर का डायमीटर चेंज नहीं हुआ है, मतलब इसकी मोटाई में कोई फर्क, फर्क तो पड़ेगा, लेकिन हम उसके बारे में यहां बात नहीं कर रहे। तो जब हम लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस की बात करेंगे तो क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, और जब लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन की बात करेंगे तो change in length upon initial length. जब हम फोर्स की बात करेंगे तो हम बात करेंगे एम जी की, जब हम एरिया की बात करेंगे तो हम करेंगे पाई आर स्क्वायर की। देखो वायर सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का भी हो सकता है और किसी और क्रॉस सेक्शन का भी हो सकता है, नहीं हो सकता है भाई, वायर है वो, वो उसका रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन भी हो सकता है। तो जो भी क्रॉस सेक्शन है उसका एरिया हम ले रहे हैं। अब वो बाई चांस बात मैं यहाँ सर्कुलर ले रहा हूं, upon delta L upon capital L. तो आप इसको कैलकुलेट करो, एम जी कैपिटल एल ऊपर चला गया upon pi R square small L ऊपर, डेल्टा एल नीचे हो गया। तो ये आपका Young's modulus का फार्मूला बन गया। तो आप ये मत रटिएगा, आपको मेन फार्मूला स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन करना है भाई। ठीक है, आपने एम जी याद कर लिया और हमने कहा फाइव न्यूटन फोर्स लगाया हमने, तो हम फोर्स की जगह एम जी रख रहे हैं ना। नोट करिए इसको, नहीं लिखना तो सब पड़ेगा आपको, ये पूरा डेरिवेशन करना पड़ेगा एग्जाम में। हाँ, एग्जाम में पूरा करना पड़ेगा। बुक सामने आपकी कौन सी है? अच्छा, नोट कर लिया। अब एक नोट लिखिए और उस नोट में क्वेश्चन लिखिए, मतलब है नोट और उसमें एक क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं। हमने दो प्रकार के आपको तार दिए हैं, जरा समझिएगा, अलग-अलग मेटल के तार दिए हैं और हमने उस तार की खासियत एक ही है कि दो, दोनों तार जो वायर हैं उनकी लेंथ सेम है, सब कुछ सेम है, एरिया सेम है। हमने कहा दोनों की लेंथ में चेंज करो एक सेंटीमीटर, एक में चेंज हुआ एक सेंटीमीटर, दूसरे में भी हुआ। एक में चेंज करने के लिए आपने आसानी से चेंज कर दिया, दूसरे में आपको पसीना निकल आया, तो दोनों में इलास्टिक ज्यादा कौन? <clears throat> इलास्टिसिटी, एक मिनट, इलास्टिसिटी क्या कहती है? कोई बॉडी अपोज करने की प्रॉपर्टी होती है ना, तो कम एफर्ट लगा मतलब उसने अपोज किया कि ज्यादा एफर्ट वाले ने अपोज किया, तो इलास्टिसिटी किसकी ज्यादा है? तो कंफ्यूज मत होइएगा, जिसने अपोज किया, चेंज नहीं होने दिया अपने आप को, या चेंज करने में पसीना निकाल दिया, वो ज्यादा इलास्टिक है। तो एक क्वेश्चन लिखिए, prove that steel is more elastic than rubber. Prove that steel is more elastic than rubber. इसकी लैंग्वेज हम नहीं लिखवा रहे, समझ लीजिएगा, और जब हम बोलते जा रहे हैं वही, वही इसकी लैंग्वेज है, ठीक है। हमने मान लिया कि ये हमको प्रूफ ये करना है कि steel is more elastic than rubber.
more elastic than rubber. ये आपको क्वेश्चन मार्क है, ये बताना है आपको। हमने कहा suppose we are having two wires, one of steel, one of rubber, both are having the equal length A, both are having the area of cross section A, sorry length is L, और in both we apply a weight mg या both we apply a force F, and change in length in steel wire is LS और change in rubber wire is LR. Force same लगा रहे हैं, फोर्स हम सेम लगा रहे हैं। तो जब हम स्टील के लिए बात करेंगे Young's modulus ऑफ स्टील, तो क्या फॉर्मूला होगा? Force upon area upon change in length R steel upon length of the wire, initial length. चूंकि दोनों सेम थे इसलिए स्टील लिखने की जरूरत वहां पर है नहीं। इसको जब चेंज किया तो आएगा F upon A into L S upon capital L. जब हमने Young's modulus फॉर रबर लिखा तो यहां आ गया force upon area upon L R upon L, तो यह आ गया F into capital L upon L R into capital A. अच्छा, एज जब Y S upon Y R का रेशियो निकाला तो ऊपर एल आर हो गया, नीचे एल एस हो गया। जरा प्रैक्टिकली बताइए एल आर और एल एस में कौन बड़ा होगा? तो आप लिखेंगे as L R is greater than L S, so चूंकि ऊपर एल आर है यहां ऊपर वाई एस है, तो रेशियो की हम बात करें तो Y S is greater than Y R. ये क्या प्रूफ कर रहा है कि steel is more elastic than rubber. ये तो मैथमेटिक्स प्रूफ कर रही है, लेकिन मैं, मेरा दिमाग मानने को तैयार नहीं है। तो दिमाग को मनाइए, same length, same length increment करना है तो किसमें ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि वो अपोज कर रही है, अपोजिशन करना ही इलास्टिक होता है, ठीक है। अच्छा, अगर मुझे सेम फोर्स लगाना है तो किसमें ज्यादा, किसमें ज्यादा लंबाई, किसमें कम लंबाई बढ़ेगी? क्योंकि बढ़ने नहीं दे रही है। तो दोनों लॉजिक से प्रूफ होके आ गया कि steel is more elastic than rubber. इसलिए जो क्रेन वगैरह होती है, क्रेन, क्रेन्स में देखा होगा वो बहुत सारे वायर लगे होते हैं, तो स्टील वायर्स होते हैं। तो स्टील वायर इसलिए लेते हैं, एक तो सिंगल वायर नहीं लेते हैं, सिंगल वायर टूट जाएगा, बहुत सारे पतले पतले वायर को ऐसे मोड़ देते हैं जिससे वो फ्लेक्सिबल रहे और वो इलास्टिक ज़्यादा होते हैं, उसकी लंबाई बढ़ती। कब रबड़ वायर लेंगे आप, अगर 50 किलो का वेट उठाए तो लंबा हो जाएगा वायर, लेंथ बढ़ जाएगी उसकी, इसलिए वहां स्टील लिया जाता है। तो ये प्रूफ होके आया कि रब steel is more elastic than rubber. <clears throat> अच्छा, अब एक स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में एक कर्व बना हुआ है बुक में, एनसीईआरटी में देखना पड़ेगा आपको। देखो जरा पलट करके एक कर्व ऐसे ऐसे बना होगा, ऐसे <coughs> कर्व बना होगा, ऐसे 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 कुछ बना होगा। हेडिंग है stress strain curve for metallic wire, जहां पर शुरुआत में ही बना होगा, जैसे सेकंड पेज वगैरह देखो कहां पर है, क्या हेडिंग क्या पड़ी हुई है, हाँ लिखिए stress stress curve for a metallic wire, जो भी लिखे आप, stress strain curve for क्या लिखा है, मेटेलिक वायर लिखा है उसमें है। अरे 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 कर्व देखो एक बना होगा फॉर मेटेलिक वायर, हम लिखे दे रहे हैं, हम मेटेलिक वायर लिखे दे रहे हैं। मेटेलिक वायर का या इलास्टिक वायर कर दें, इलास्टिक वायर। जरा समझने की कोशिश करिए, थोड़ा प्रैक्टिकल भी बनिएगा, ठीक है। इस कर्व को ज्यादातर कह दिया जाता है भाई पढ़ लेना इसको, स्टूडेंट कहता है हाँ पढ़ लेंगे, वो उन्होंने कहा पढ़ लेना, उन्होंने कहा पढ़ लिया, हाँ ठीक है आगे बढ़ो। जरा समझने की कोशिश, आप उसको दिखाइए बुक में क्या दिखा दिख रहा है हमको, दिखाइए जरा बुक कौन सा देख रहे हो। नहीं ये नहीं है, इसके पीछे पलटिए, पीछे पीछे वाला पेज, हाँ हाँ ये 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 हाँ ये इसकी बात, इसमें देखो हेडिंग क्या पड़ी है, हाँ वही है ना। जरा थोड़ा सा अपने दिमाग को अप्लाई करिए, सोचिए। जब हम किसी वायर, इलास्टिक वायर की लेंथ बढ़ाते हैं, स्ट्रेस बोले तो फोर्स बढ़ा रहे हैं हम, फोर्स अपॉन एरिया बढ़ा रहे हैं ना, जितना आप बढ़ा रहे हैं उतना उसमें अंदर से फोर्स लगता है। भाई आप ये कह सकते हैं कि स्ट्रेस का मतलब बढ़ा नहीं रहे हैं, फोर्स स्ट्रेस उसके अंदर डेवलप होती है, लेकिन उसके अंदर डेवलप कैसे होती है? जब हम अप्लाई करते हैं फोर्स, तो हमारे अप्लाइड फोर्स के बराबर ही तो वहां लगता है, तो हम अप्लाइड की बात कर रहे हैं। हम जब स्ट्रेस बढ़ाते हैं तो स्ट्रेंथ बढ़ती है, ठीक है। हमने वायर को बढ़ाया, इधर समझिएगा, वायर की लंबाई बढ़ाई, बढ़ा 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 बढ़ा, छोड़ दिया, तो फिर अपनी ओरिजिनल स्टेट में लौट के आ गई, मतलब वो इलास्टिक था। हमने और बढ़ाया, फिर छोड़ दिया, फिर लौट के आया, वो भी इलास्टिक था। एक समय ऐसा आया कि हमने जब बढ़ाया, फोर्स कम लगाना पड़ा हमको, वो थोड़ा सा मतलब कम फोर्स में ही ज्यादा बढ़ गया, लेकिन इलास्टिक लिमिट थी उसमें, लौट के आ गया लेकिन कम फोर्स लगाना पड़ा, ठीक है। तो एक ये स्टेट आ गई, और बढ़ाया तो वायर पतला होना शुरू हो गया और फिर वापस लौट के नहीं आया। एक आया कि वो टूट गया, नहीं आया। तो इन्हीं सब केसेस को हमें डिस्कस करना है, ठीक है। जरा डायग्राम को समझिएगा, बहुत ध्यान से समझना। Stress strain curve, यानी इधर मैं स्ट्रेस ले रहा हूं, सॉरी स्ट्रेन ले रहा हूं, इधर मैं स्ट्रेस ले रहा हूं। अब आप कह सकते हैं इधर ही स्ट्रेस क्यों ले रहे हो भाई, वो भी हम बात करेंगे। देखिए अलग अलग कर्व के लिए अलग अलग स्ट्रेस स्ट्रेस कर्व होते हैं। जब हम इसको ड्रॉ करते हैं तो हमको ये आपकी इनिशियल स्टेज है, यानी ये वो स्टेज है जब वायर की लेंथ तो जो है वो है, उसमें ना तो आप स्ट्रेस अप्लाई हो रही है ना तो उसमें स्ट्रेन है। मतलब अगर आपने 10 सेंटीमीटर का वायर लिया है तो उसकी लंबाई आप बढ़ा नहीं रहे हो, तो आप इस, उसमें फोर्स नहीं लगा रहे हो। भाई स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स अपान एरिया, और स्ट्रेन क्या होता है, change in length upon initial length. तो इनिशियल लेंथ तो पहले से फिक्स थी, एरिया पहले से फिक्स थी, तो आप एक्चुअल में ग्राफ किसके बीच बना रहे हो, फोर्स अपॉन लेंथ। फोर्स लगाते जा रहे हो, लेंथ नापते जा रहे हो, ये कर रहे हो, लेकिन हम कहेंगे स्ट्रेस उसको। तो शुरुआत में क्या किया, आपके सामने 10 सेंटीमीटर का इलास्टिक वायर था, ना तो आप कोई फोर्स लगा रहे हो ना उसकी लेंथ बढ़ रही है, और जब बढ़ नहीं रही तो उसको अपोज भी नहीं कर रहा है, तो स्ट्रेस भी जीरो, स्ट्रेन भी जीरो, ठीक है। अब आपने फोर्स लगाना शुरू किया एक न्यूटन, आपने फोर्स लगाया वन न्यूटन या वन न्यूटन पर सेकेंड, लंबाई बढ़ी वन सेंटीमीटर, ठीक है, तो यहां कहीं पॉइंट मिलेगा। आपने फोर्स लगाया टू न्यूटन, लंबाई बढ़ी टू न्यूटन, यहां कहीं मिलेगा three newton, three centimetre, four newton, four centimetre, तो हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी यहां से यहां तक, यानी ओ से ए तक हमको एक स्ट्रेट लाइन मिल गई। समझ में आई बात?
यानी ये कौन सी स्टेज है जिसमें सेम फोर्स लगाने से सेम लेंथ बढ़ रही है? एक न्यूटन पे एक सेंटीमीटर, दो न्यूटन पे दो सेंटीमीटर, तीन न्यूटन पे तीन सेंटीमीटर। अब आप कहेंगे आपको कैसे मालूम भाई? जरा ध्यान से देखिएगा, इस कर्व, अगर ये कर्व थीटा एंगल बनाएगी तो इसका स्लोप क्या होगा? स्ट्रेस अपान स्ट्रेन। तो एक्चुअली इस, इसका जो स्लोप है ना, स्लोप वो आपको क्या दे रहा है? यही आपको इलास्टिसिटी दे रहा है, वाई नहीं दे रहा है। तो अब देखिए ये अगर थर्टी है तो ये हर जगह थर्टी मिलेगा नहीं मिलेगा? <clears throat> तो स्लोप हर जगह सेम है, और स्लोप हर जगह सेम कब होगा? जब परपेंडिकुलर अपान अपान बेस सेम होना चाहिए। यानी अगर परपेंडिकुलर एक बढ़े तो बेस एक बढ़े, परपेंडिकुलर दो बढ़े तो बेस दो बढ़े, मतलब एक न्यूटन पे एक सेंटीमीटर, दो न्यूटन पे दो सेंटीमीटर। तो हमको यहां से यहां तक एक ग्राफ मिला, ठीक है। अब क्या हुआ, नंबर वन लिखिए भाई, यहां से यहां तक पहुंचता हूं, नंबर वन लिखिए, ग्राफ को बहुत ध्यान से समझिएगा। लिखिए नंबर वन, यहां से यहां के बारे में बात कर रहे हैं, समझिए, समझते जाइए, यहां से यहां तक के बारे में बात करेंगे। ओ टू ए, नंबर वन में लिखिए ओ टू ए, ओ से ए तक के बारे में बात हम करने जा रहे हैं। ओ से ए तक में आप क्या देख रहे हैं कि बॉडी में जो, अ, इलास्टिसिटी है वो कांस्टेंट है और वो hooks law को ओबे कर रहा है। तो लिखिएगा ग्राफ इज लीनियर, हाँ अभी पूरा नहीं बना है ग्राफ, जितना बताते जाएंगे उतना बनाते जाएंगे, एक साथ नहीं बनाएंगे। लिखिए graph is linear, graph is linear and its slope theta is called modulus of elasticity. Graph is linear and its slope theta is called modulus of elasticity, comma it obeys Hooke's law. यानी यहां पर क्या है, ग्राफ लीनियर है, ग्राफ लीनियर है और इट ओबेज hooks law, ये हुक के लॉ को फॉलो कर रहा है। और ए को कहते हैं प्रोपोर्शनल लिमिट। पॉइंट ए क्या कहलाता है, A is called proportional limit.
तो यहां तक बात समझ में आ गई। अभी क्या हो रहा था कि आपने एक न्यूटन पे एक सेंटीमीटर बढ़ाया, दो न्यूटन पे दो सेंटीमीटर बढ़ाया, तीन न्यूटन पे तीन सेंटीमीटर बढ़ाया, ठीक है। अब यहां तक पहुंच गए हम, यानी इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी बनी हुई है उसमें। अब हमने क्या किया, जब वायर बढ़ गया तो हमने क्या किया, और फोर्स लगाया, तो हमने देखा एक सेंटीमीटर बढ़ाने के लिए आधे न्यूटन से काम चल रहा था, मतलब लगाया हाफ न्यूटन, बढ़ गया एक सेंटीमीटर। अभी क्या हो रहा है, लेंथ तो बढ़ रही है लेकिन फोर्स कम लगाना पड़ रहा है। ऐसा होता है। आप, हम सिंपल एग्जाम्पल मोजा बार बार ले रहे हैं, वही आपके सबके सामने होता है। आप पहले पहनते हो ज्यादा खींचना पड़ता है, एक समय आता है कम खींचना पड़ता है उसमें। तो इसके बाद हमने देखा कि ये थोड़ी सी वैल्यू कर्व थोड़ा ऐसे कम हुआ, ए से बी तक गया, क्या कम हुआ, मतलब लेंथ तो बढ़ी लेकिन फोर्स हमको कम लगाना पड़ता है। प्रैक्टिकली भी आप समझे तो होता है ऐसा। तो लिखिए ए से बी तक हम जा रहे हैं, हल्का सा कर्व हुआ, किताब से थोड़ा अच्छी तरीके डायग्राम बना लीजिएगा। अब दूसरा आपको मिल रहा है यहां पर ए टू बी, यहां पर क्या आपको दिख रहा है, देखो ए से बी में इलास्टिक की जो प्रॉपर्टी है वो खत्म नहीं हुई, लेकिन हमको कम फोर्स लगा करके ही उसकी लेंथ ज्यादा बढ़ गई। या एक सेंटीमीटर पे एक न्यूटन लगा रहे थे हर जगह, अभी एक सेंटीमीटर पे आधा न्यूटन से काम चल रहा था। तो लिखिए O A to B stress is not proportional to strain, यानी यहां पर क्या हो रहा है कि stress is not proportional to strain, proportional to strain, ये स्ट्रेन के बराबर प्रोपोर्शनेट नहीं है। यानी कि देखिए इसका मतलब इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी खत्म नहीं हुई है, बॉडी अपनी ओरिजिनल स्टेट पे आ रही है, लेकिन कम फोर्स पे ही वो ज्यादा लेंथ बढ़ रही है, या उतनी ही लेंथ बढ़ाने पर जो यहां ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ रहा था वो फोर्स यहां कम अप्लाई करना पड़ता है। तो लिखिएगा but after removal of restoring force, but after removal of restoring force it regains its original configuration, it regains, हाँ हाँ डिफॉर्मिंग, बात वही है, हाँ डिफॉर्मिंग फोर्स दीजिएगा, after removal of deforming force it again regains its original configuration, original configuration.
तो ये जो बी है ना, बी को हम कहते हैं यहां पर yield point, B is called yield point, यानी वो पॉइंट जहां तक इलास्टिसिटी की लिमिट बनी रहती है। और बी पर जो स्ट्रेस होती है, देखिए जरा ध्यान से, ये बी पर स्ट्रेस ये आ रही है, यहां पर स्ट्रेस को इंडिकेट किया सिग्मा से, ये सिग्मा बी आ रही है, इसको यील्ड स्ट्रेस कहते हैं। मतलब यहां तक स्ट्रेस वो लगाता है, अपनी ओरिजिनल स्टेट में आता है, ठीक है। तो लिखिए B and B, sorry, and at B stress is called yield strength, at B stress is called yield strength, yield strength sigma Y. इसलिए मैं स्ट्रेस को सिग्मा से indicate, sorry sigma B, stress को सिग्मा से इंडिकेट किया गया है। अब देखिए ओ से बी तक का जो रीजन है ना, ये, ये आपका कहलाता है इलास्टिक रीजन, और बी आपकी इलास्टिक लिमिट है, ठीक है। तो फिर लिखिए ओ बी, ओ बी डैश करके लिखिए इलास्टिक रीजन है, यानी जो ओ बी है वो है इलास्टिक रीजन, और बी पॉइंट जो है वो इलास्टिक लिमिट है, इलास्टिक लिमिट, हाँ कह सकते हैं। यील्ड पॉइंट स्ट्रेस की वैल्यू को कहा जाता है, वो इलास्टिक बात वही है। अब देखिए हमने और फोर्स लगाया, तार अब क्या हो रहा है, जल्दी से बढ़ता है। कभी क्या होता है कि उत-, एक न्यूटन पे एक सेंटीमीटर बढ़ता है, कभी एक न्यूटन पे आधा ही बढ़ता है, कभी दो, मतलब एक फ्रैक्चर्ड वे से बढ़ता है, यानी इसके बाद ये ऐसे ऐसे चेंज होके बढ़ता है, और यहां डी तक थोड़ा सा और बढ़ता है, ये डी तक पहुंचे हम, ठीक है। तो लिखिए बी से डी के बारे में बात करने जा रहे हैं, बी टू डी, अगला पॉइंट है बी टू डी। हम सी की बात ही नहीं कर रहे हैं, हाँ जानबूझ के हम सी नहीं ले रहे हैं, चिंता मत करो, अभी सी के बारे में बात करेंगे हम, जरूरत नहीं थी इसलिए हमने बात नहीं की।
सी की यहां जरूरत नहीं है महसूस की गई है, इसलिए यहां बात नहीं की है। चलिए एट द पॉइंट सी ले लीजिए, चलिए सी ले लेते हैं, चलो बी टू सी आ जाओ, चलेगा। अब देखिए हमने फोर्स लगाया, बी से सी पहुंचे हैं, थोड़ा सा ये वैल्यू बड़ी होती है, थोड़ा सा ऐसे इसको, ये ए पॉइंट था, ये बी था, ये सी पॉइंट पे आ गए हम, ठीक है। ये थोड़ा सा पॉइंट के नाम सी कर दो, अरे यार जगह कम है ना, सी पॉइंट पे आ गए। अब सी पॉइंट पे जब आए तो कुछ सिग्मा लगाया गया होगा, कुछ फोर्स लगाया होगा ना, सिग्मा बी सिग्मा सी लगाया होगा। और इसके बाद हमने यहां से जब फोर्स लगा के छोड़ा तो देखा लेंथ कुछ बड़ी की बड़ी रह गई, यानी लेंथ यहां से यहां तक पहुंच गई थी, यानी ओ से ओ डैश पहुंच गई थी। यहां पर हमने देखा कि इस फोर्स पे लेंथ हमेशा परमानेंट चेंज हो गई, तो ये आपका हो गया परमानेंट सेट। अभी हम क्या बता रहे थे कि फोर्स हटाने के बाद में अगर बॉडी अपने ओरिजिनल स्टेट में नहीं आती है तो परमानेंट सेट पोजीशन में आएगी। तो लिख लीजिएगा B to C, B to C में लिखिए after removing the deforming force, after removing the deforming force body permanently deformed, body permanently deformed, permanently deformed and it is called permanent set. यहां पर ये जो ओ ओ डैश है, ये देखो, here O O dash is permanent set, O O dash is permanent set, set. अब हमने फोर्स और लगाया, बी सी से डी पहुंच गई बॉडी। अब हम जब छोड़ते हैं तो बॉडी वापस तो आती है, देखा होगा इलास्टिक बॉडी छोड़ी है, धीरे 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 थोड़ा सिकुड़ेगी, पूरी नहीं आएगी, मतलब सी से डी के बीच में कहीं भी रुक जाएगी वो, ठीक है, लेकिन लंबाई एकदम से बढ़ती है उसकी। तो नेक्स्ट लिखिए B to D, C to D लिख दो, सी टू डी, नेक्स्ट है C to D, C to D लिखिए after removal, after removal of deforming force, deforming force the body returns back, returns back back to any point between C to D, to any point between C to D, कहीं भी ये रुक जाती है, पर पता ही कहां रुकेगी, यानी इसको हम कहेंगे ये परमानेंटली डिफॉर्म हो गई है। इसीलिए मैं लिखवा नहीं रहा था इसको, मैं यहां पे लौट के आ रहा था कि जहां पे रुक जाएगी वो, हम सी पे रोके दे रहे हैं फिलहाल, जहां पे रुक जाएगी वहीं पे उसको परमानेंट सेट मिल जाएगा, ठीक है। This deformation is called plastic deformation, this deformation is called plastic deformation. अब ये जो डी पॉइंट आपको मिला है ये आपका टेंसाइल, ये डी मान लो, जो सिग्मा डी आपको मिला है इसको कहेंगे टेंसाइल स्ट्रेंथ। तो यहां तक वो तार लंबा होता है, यहां तक वो तार लंबा होता है, ठीक है। तो लिखिए point D is called tensile strength, मतलब स्ट्रेंथ मतलब उस समय जो ये आपकी वो है स्ट्रेस, या ऐसे लिखो at point D stress is called tensile strength. D के बाद लिखिए आफ्टर डी। अब जरा समझिएगा, यहां पर थोड़ा सा सावधान हो जाइए, देखो ध्यान से। तार एक लिया आपने इलास्टिक, वेट लटकाया, तार की लंबाई बढ़ी, वेट हटाया, तार आ गया 10 सेंटीमीटर, 2 न्यूटन लगाया, हटाया 10 सेंटीमीटर, 5 न्यूटन लगाया, हटाया 10 सेंटीमीटर, 6 न्यूटन लगाया, हटाया। अब देखिए जाते हैं यहां पर हर न्यूटन पे एक एक सेंटीमीटर बढ़ा था, 6 न्यूटन लगाया तो बढ़ गया 2 सेंटीमीटर और बढ़ा, ज्यादा बढ़ा, मतलब 1 न्यूटन पे 1 सेंटीमीटर, 2 पे 2, 5 पे 5 और 6 पे 7, यानी फोर्स कम लगाया, लेंथ ज्यादा बढ़ी, हटाया फिर 10 सेंटीमीटर, यानी वहां तक तो आपकी क्या थी इलास्टिक लिमिट। इसके बाद बढ़ाया तो लंबाई, हम फोर्स कम लगा रहे हैं, लंबाई ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है। लेकिन जब हम छोड़ते हैं तो फिर वायर अपनी ओरिजिनल स्टेट पे लौट के नहीं आता है। समझ में आ गई यहां तक बात? कहां पे हम पहुंच गए? डी पॉइंट पे। अब जरा सावधान, डी के बाद तार एकदम से बढ़ने लगा, बोले टूटा टूटा टूटा, लेट आप टूटा, आपने जल्दी से वायर वेट हटाने शुरू किए, लेकिन वायर टूट गया जाकर के। ऐसा होता है, वायर पतला होने लगा और टूटने वाला है, आप सोचे टूटे ना और जल्दी से वेट हटाना शुरू किया, लेकिन वायर रुका नहीं, टूट गया। ऐसा होता है, ऐसा होता है। तो एक्चुअली में इसमें क्या होता है, फिर ये ऐसे नीचे आकर के ऐसे टूट जाता है ई पर, ये ब्रेकिंग स्ट्रेस है। मतलब आप फोर्स कम लगाओगे, कम लगाना पड़ेगा, लेकिन वायर टूट जाएगा। तो लिखिए D is breaking, at D it is breaking stress और ई है ब्रेकिंग पॉइंट।
मतलब डी से वो पतला होना शुरू हुआ, नहीं समझे, और ई पे आके टूट गया। टूटते वक्त उस पर फोर्स कम लगा, बोले अरे अरे गया गया, टूट गया टूट गया टूट गया, हटाओ हटाओ हटाओ, जल्दी हटाओ जल्दी हटाओ, लेकिन वो टूट गया, कम फोर्स पे ही टूट गया, तो इसलिए ई थोड़ा देखो नीचे आया हुआ है। तो D is called breaking stress और ई पे लिखिए ब्रेकिंग पॉइंट या फ्रैक्चर पॉइंट भी कहते हैं। मतलब डी पे जो स्ट्रेस है वो ब्रेकिंग स्ट्रेस है, ब्रेकिंग स्ट्रेस है, मतलब अब ये प-, वायर पतला होके टूटने जा रहा है, लेकिन जैसे डी पे पहुंचे और देखा तार पतला होता जा रहा, अब टूटा, हमने फट से वेट हटाने शुरू किए, लेकिन वो जाके ई पे आकर के वो ब्रेक हो गया, तो उसको ब्रेकिंग पॉइंट कहते हैं, ब्रेकिंग पॉइंट कहते हैं या फ्रैक्चर पॉइंट कहते हैं। फ्रैक्चर हो गया वायर को, फ्रैक्चर। तो ये ग्राफ समझ में आया? ऐसा ग्राफ कह दिया जाता है स्टूडेंट से, आप पढ़ लीजिए, समझ लेना, बहुत इजी है। इसमें ये बढ़ेगा और ये घट जाएगा, उसमें हाँ पढ़ लेंगे, वो अपना फुर्सत पाए, स्टूडेंटों फुर्सत पाए, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है, ठीक है, इसके बारे में आगे हम बात करें।